सर्दी खासी से दूर रखते हुए हल्दी वाले दूद में मौजुद एंटिबायोटिक्स यानि प्रती जीवी शरीर के फ्री रेडिकल सेल से लड़ते हैं हेलो एंड वेलकम टू अबर चैनल रंगीन रसोई आज खास द्यान देते हैं हमारी इम्यूनी सिस्टेम को और भेतर बनाने के लिए ताकि कोई भी रोक आपको छूँ ना सके चलिए नौर्मल हल्दी वाले दूट को भी और ज्यादा फाइदे मन बनाया जाए इसे बनाने के लिए हम लेंगे एक कप दूद आधा चमच हल्दी एक टीस्पून अद्रक्की पेस्ट दालचीनी का एक छोटा टुकडा एक चमच शहद और एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर एक पैन में हम ले लेंगे एक कप दूद और उसमें एड़ कर देंगे हल्दी, अद्रक्की पेस्ट, दालचीनी का एक छोटा टुकडा और काली मिर्च का पाउडर और इससे अच्छे से हम मिला लेंगे और बॉइल होने देंगे इसे लो से मीडियम फ्लेम पर भार्तिय परंपरा में हल्दी वाले दूद का जिक्र बहुत पहले से है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसकी ताकत को और बढ़ाया जा सकता है इसमें कहीं चीजे अड़ करने से काली मिर्च के एंटी बैक्टिरियल तत्व आपको इंफेक्शन और सर्दी खासी से बचाने में मदद करता है अधरक एक गुनों से भरपूर मसाला है सर्दी खासी, डाइजेशन और सामान्य दर्द से लेकर कैंसर और हार्ट डिजिस जैसी बिमारियों में इससे फाइदे मन माना गया है दालचीनी में एंटी माइक्रोबियल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुन मौजूद है जो सर्दी खासी से बचाते है तो अब हमारा दूद उबलकर तयार है तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे रूम टेंपरेचर पर ठंडा होने देंगे जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तब हम इसमें एड कर देंगे शहल बिकास इसे गरम दूद में मिलाने से इसकी गुणवन्ता कम हो जाती है और ये उतना असरदायक नहीं रहता इसे चानने के बाद अब ये तयार है पीने के लिए तो तयार है हमारा गोल्डन टर्मरिक मिल्क इसे पीने से बदलते मौसम में होने वाली सरदी खासी गले की खिच-खिच और सीजनल बुखार से छुटकारा मिलता है और ये हमारी इम्यूनिस सिस्टम यानि की रोग प्र करें और शेयर करें और हमारी चैनल रंगी इंद्रसई को सब्सक्राइब करना ना बूले तिल दाट टाइम स्टे सेव स्टे हैल्दी सी यू सून